हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं बिहार के स्वतंत्रता संग्राम का सीरीज तीसरा लेकर आ रहा हूँ। दो सीरीज पहले जारी कर दिया हूँ, उसको आप देख सकते हैं, तो उससे काफ़ी फ़ायदा होगा। तो आज मैं क्रांतिकारी राष्ट्रवाद कल बताया था, आज चंपारण सत्याग्रह और असहयोग आंदोलन से संबंधित ऑब्जेक्टिव बताऊंगा। तो और इसलिए बता रहा हूँ कि आप एक नज़र डाल लें, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा इन्हीं प्रश्नों में से कोई आएगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नहीं लोग सब्सक्राइब, बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो पहला क्वेश्चन क्या है, चंपारण सत्या चंपारण आंदोलन 1917 था, किस लिए था? तो ये क्या आंदोलन था? नील है जो कि किसानों का आंदोलन था। तो ये नंबर हो जाएगा आंसर, आपको क्या हो जाएगा? किसान आंदोलन। और उसके बाद देखते हैं दूसरा प्रश्न, तीन कठिया प्रथा संबंधित है तो चंपारण आंदोलन से। तो इसके बारे में थोड़ा विस्तार से जान लेते हैं कि इसका आंसर बी हो जाएगा। अंग्रेज बागान मालिकों ने किसानों से एक अनुबंध 19वीं सदी के शुरुआत में ही करा लिया था, जिसके अंतर्गत किसानों को अपनी ज़मीन के प्रति बीघे पर तीन कट्ठे नील की खेती करना अनिवार्य था। इसे तीन कठिया प्रथा कहते हैं, मतलब इसी से आप पकड़ा जाएगा, तीन कट्ठे तीन कठिया हो जाएगा। तो दो का क्या हो जाएगा आपको, बी आंसर हो जाएगा। उसके बाद तीसरा, चंपारण आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो ऑप्शन में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, महात्मा गांधी ने किया। चौथा, महात्मा गांधी चंपारण किसके बुलावे पर गए थे? तो सी हो जाएगा, राजकुमार शुक्ल के बुलावे पर गए थे। उसके बाद महात्मा गांधी पहली बार बिहार आगमन कब हुआ था? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पहली बार डी में हुए थे। कब हुए थे? 10 अप्रैल 1917 को राजकुमार शुक्ल के साथ गांधी जी पटना पहुंचे थे। तो आंसर क्या हो जाएगा पाँच का, डी 1917 हो जाएगा। तीन कठिया प्रथा सर्वाधिक प्रचलित कहाँ थी? तो कुछ लोग कंफ्यूज में मार देंगे दूसरे दूसरे, लेकिन चंपारण ही होगा, तो छः का ए हो जाएगा। सातवां, चंपारण आंदोलन के समय बिहार का उपराज्यपाल था, तो बी हो जाएगा एडवर्ड अल्बर्ट गेट। तो ये बहुत कम क्वेश्चन आपको मिलेगा, नॉर्मल क्वेश्चन थोड़ा सा हटके हैं क्योंकि आप। उसके बाद आठवां, चंपारण के नील किसानों के मामले से संबंधित जांच समिति ने सरकार को सर्वसम्मत प्रतिवेदन पेश किया, कब किया था? तो 4 अक्टूबर 1917 को किया था। आठ का क्या आंसर हो जाएगा, बी हो जाएगा। नौ नंबर देखते हैं, चंपारण आंदोलन के परिणाम के संबंध कौन सी बातें सत्य हैं? तो सभी बातें सत्य हैं। तीन कठिया प्रथा का अंत हुआ था, सभी रैयतों के लगान घटा दिए गए, सी बागान मालिकों द्वारा वसूल किए अवैध नकद रुपयों में 25% वापस किया गया। तो नौ का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा।
अब दस नंबर देखते हैं। चंपारण आंदोलन की समाप्ति के उपरांत गांधी जी ने किसे अपने मोतिहारी कार्य कार्यालय का कार्यभार सौंप कर वापस लौट गए? तो डी जनकधारी प्रसाद। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कम लोग इसको ये सब क्वेश्चन बिहार स्पेशल में ही मिलेगा आपको। तो क्या हो गया, इन जो कार्यभार जो सौंपे थे किनको सौंपे थे? तो दस का डी हो जाएगा जनकधारी प्रसाद। ग्यारह, भारत में महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन में भाग लिया? तो सी हो जाएगा चंपारण आंदोलन, ग्यारह का सी। बारह नंबर, गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन में भाग लिया था? तो ये भी क्या हो जाएगा चंपारण। बिहार के किस नेता ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो राजकुमार शुक्ल ने किया था, तो सी हो जाएगा तेरह का आंसर। चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं है? तो ये क्वेश्चन बहुत बार बार पूछता है, इसलिए पूछता है क्योंकि लोग फंसते हैं थोड़ा बहुत इसमें। तो कौन नहीं थे? तो जयप्रकाश नारायण नहीं थे, क्योंकि 1917 में वो बहुत छोटे थे। और जे वी कृपलानी, राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण है जो कि चंपारण आंदोलन से संबंधित थे। पंद्रह, गांधी जी ने किस जिले के किसानों का दुख दूर करने के लिए सत्याग्रह किया था? तो डी हो जाएगा चंपारण। चंपारण प्रसिद्ध एक आंदोलन के कारण जिसका संबंध था, तो ये निश्चित है महात्मा गांधी से। चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी पर मुकदमा चलाया गया था, तो कहाँ चलाया गया? तो मोतिहारी। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसी इसी तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं BPSC और BSSC में भी। गांधी जी चंपारण आंदोलन किस लिए था? तो अठारह का आंसर क्या हो जाएगा आपको? सी हो जाएगा, नील की खेती करने वाले की समस्या समाधान के लिए। उन्नीस नंबर, गांधी जी द्वारा चलाए गए सफल सत्याग्रह के साथ कौन सा स्थान जुड़ा हुआ है? तो चंपारण जुड़ा हुआ है, सी हो जाएगा। महात्मा गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह प्रारंभ हुआ तो 1917 में हुआ। गांधी जी ने भारतीय राजनीति में प्रवेश किया, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, किसका? चंपारण आंदोलन। अब आते हैं 1919 के सत्याग्रह और असहयोग तथा खिलाफत आंदोलन और बिहार। तो ये इक्कीस प्रश्न हो गए। अब तो अब सत्याग्रह, असहयोग और खिलाफत आंदोलन और बिहार के बारे में देखते हैं कि क्या है। तो पहला क्वेश्चन क्या है? किस बिहारी नेता की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन अगस्त 1918 में हुआ, बम्बई में हुआ था? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? एक का सी हो जाएगा, सैयद हसन इमाम। यह अधिवेशन मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर विचार विमर्श के लिए हुआ था। इसमें सैयद हसन इमाम के नेतृत्व में एक शिष्टमंडल इंग्लैंड भेजने का निर्णय भी लिया गया था। दूसरा, रॉलेट एक्ट के विरोध में पटना में जबरदस्त हड़ताल कब हुई थी? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? ये हो जाएगा 6 अप्रैल 1919। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तीसरा, 6 अप्रैल 1919 को पटना में एक विशाल जुलूस का नेतृत्व किसने किया था? तो सैयद हसन इमाम ने किया था। यह जुलूस आगे चलकर शाम में किला मैदान पटना सिटी में एक सभा में परिणत हो गई, जिसकी अध्यक्षता हसन इमाम ने ही की थी।
चौथा, प्रांतीय कांग्रेस समिति एवं बिहार प्रांतीय संघ की संयुक्त बैठक तेरह जुलाई उन्नीस को उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस को कहाँ हुई थी? तो क्या है, प्रांतीय कांग्रेस समिति एवं बिहार प्रांतीय समिति, मतलब जो सेंट्रल की कांग्रेस थी और बिहार की जो कांग्रेस थी उसका संयुक्त बैठक तेरह जुलाई उन्नीस सौ उन्नीस को कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था ये आपको, ये आपको हुआ था बी पटना में हुआ था। यह बैठक पंजाब में मार्शल लॉ और महात्मा गांधी की गिरफ्तारी पर क्षोभ प्रकट करने के लिए था। उसके बाद पांचवा, बिहार में रॉलेट एक्ट विरुद्ध आंदोलन आरंभ हुआ था, कब हुआ था? तो बी फरवरी 1919 में, यह फरवरी के अंतिम दिनों में आरंभ हुआ था। तो पाँच का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। छठा, बिहार में खिलाफत आंदोलन प्रारंभ हुआ था, तो कब हुआ था? सी 1919 में। सातवां, खिलाफत आंदोलन का बिहार में नेतृत्व किसने ग्रहण किया था? तो बी हो जाएगा सात का मौलाना मजहरुल हक। आठवां, खिलाफत आंदोलन के क्रम में कौन महिला नेता सक्रिय रही? तो ए हो जाएगा बी अम्मा। इसे प्रश्न बहुत कम मिलते हैं, कौन रही? बी अम्मा। नौवां, बिहार प्रांतीय सम्मेलन का बारहवें अधिवेशन अट्ठाईस एवं उनतीस अगस्त 1920 को हुए, जिसमें असहयोग का समर्थन तथा प्रस्ताव स्वीकृत किया। यह अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो भागलपुर में हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता श्री राजेंद्र प्रसाद ने किया था। सिर्फ गुजरात और बिहार के ही प्रांतीय सम्मेलन में कलकत्ता अधिवेशन के पूर्व ही असहयोग का समर्थन किया गया था। दस, बिहार में असहयोग आंदोलन आरंभ हुआ था तो 1920 में हुआ था। ग्यारह, हिंदी साप्ताहिक देश का प्रकाशन प्रारंभ किया गया है किसके द्वारा? तो राजेंद्र प्रसाद ने किया था। उसके बाद इस साप्ताहिक का जो प्रकाशन सर्चलाइट प्रेस पटना से उन्नीस सौ बीस में प्रारंभ हुआ, इसके संपादक राजेंद्र प्रसाद थे। बारह, स्वामी विद्यानंद संबंधित हैं, तो ये किसान नेता थे, किसान आंदोलन से संबंधित है, ये हो जाएगा। तेरह, बिहार की प्रथम राष्ट्रीय महाविद्यालय 1921 ईस्वी में स्थापित कहाँ हुई थी? तो पटना में स्थापित हुई थी। चौदह, छः फरवरी 1921 को पटना में स्थापित बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय का उद्घाटन किसने किया था? तो बी हो जाएगा महात्मा गांधी ने किया था। पंद्रह, बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन कब हुआ था? तो 6 फरवरी 1921 को। इसका उद्देश्य क्या था? प्रांत में खोली गई सभी राष्ट्रीय संस्थाओं का समायोजन तथा उनका नियंत्रण एवं निर्देशन करना। सोलह, बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य के पद पर नियुक्त हुए, कौन नियुक्त हुए थे? तो राजेंद्र प्रसाद। सत्रह, बिहार विद्यापीठ के प्रथम कुलपति बने, कौन बने? तो मजहरुल हक और ब्रजकिशोर प्रसाद क्या बने थे? उपकुलपति। तो सत्रह का सी हो जाएगा। अठारह, असहयोग आंदोलन में भारत भागलपुर जिला में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, किसने निभाई थी?
तो दीप नारायण सिंह ने। उन्नीस, मोहम्मद जुबैर ने असहयोग आंदोलन में किस जिला का नेतृत्व किया था? तो मुंगेर का नेतृत्व किया था। उन्नीस का सी हो जाएगा। बीस, बिहार में असहयोग आंदोलन के सर्वप्रमुख नेता थे तो बी हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद एवं हसन इमाम। इक्कीस, एक सरकारी रिपोर्ट के अनुसार असहयोग आंदोलन के दौरान कहाँ स्थिति सबसे गंभीर थी? तो सी तिरहुत था। मुजफ्फरपुर आंदोलन का केंद्र बन गया था। इक्कीस का सी हो जाएगा। बाईस, श्री राजेंद्र प्रसाद के भाई निम्न में कौन थे? तो राय साहब महेंद्र प्रसाद। राय साहब महेंद्र प्रसाद ने असहयोग आंदोलन के दौरान 24 मार्च को उन्नीस सौ इक्कीस को राय साहब की उपाधि लौटा दी तथा अवैतनिक मजिस्ट्रेट के पद से भी इस्तीफा दे दिया। वे छपरा महानगर पालिका के उपाध्यक्ष थे। तेईस, बिहार के असहयोग आंदोलनकारी मौलवी मोहम्मद शफी किस जिले से संबंधित हैं? तो मुजफ्फरपुर बी हो जाएगा। बिहार प्रांत को तिलक स्वराज फंड के लिए कितनी धनराशि एकत्र करना था? तो ये हो जाएगा नौ लाख बयालीस हजार। ये किस, किसके द्वारा निश्चित किया गया था? तो कांग्रेस के द्वारा। मदरलैंड अखबार का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो मजहरूल हक के द्वारा। पच्चीस का डी हो जाएगा। मजहरूल हक ने तीस सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस को सदाकत आश्रम से मदरलैंड का प्रकाशन प्रारंभ किया था। छब्बीस, बिहार ने तिलक स्वराज फंड के लिए कितनी धनराशि एकत्रित की थी? तो साढ़े सात लाख रुपया सी हो जाएगा छब्बीस का। सत्ताईस, बिहार में उन्नीस सौ इक्कीस में स्वराज सभा की स्थापना कहाँ हुई थी? तो गया में हुई थी। अट्ठाईस, अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के किस वर्ष के अधिवेशन में बिहार राज्य को अखिल भारतीय कार्यकारिणी समिति में एक स्थान दिया गया? तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ इक्कीस। उनतीस, बिहार के किस नगर में उन्नीस सौ इक्कीस के नगरपालिका चुनाव में सभी मत असहयोगियों के पक्ष में पड़ा था? तो उनतीस का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा मुजफ्फरपुर। तीस, अगस्त उन्नीस सौ इक्कीस की बिहार यात्रा के दौरान गांधी जी को किस जगह के नागरिकों ने अभिनंदन पत्र प्रदान किया था? तो बी हो जाएगा बिहार शरीफ। इकतीस, सत्यनारायण लाल संबंधित हैं तो बक्सर से संबंधित है। इस तरह के क्वेश्चन फंसाने वाला बीपीएससी पूछता है। बत्तीस, बिहार में असहयोग आंदोलन के विदेशी वस्त्र बहिष्कार कार्यक्रम पर कहाँ विशेष ध्यान दिया गया? तो बी भागलपुर, क्योंकि भागलपुर कपड़ों का महत्वपूर्ण केंद्र था। तैंतीस का क्या हो जाएगा? असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की पटना यात्रा कब हुई थी? तो बी हो जाएगा बाईस तेईस दिसंबर उन्नीस सौ इक्कीस। बिहार कौमी सेवक दल की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? सत्ताईस नवंबर 1921 को। इसकी स्थापना बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने की। इसका सबसे प्रमुख कार्य राज्य में शांति बनाए रखना था। पैंतीस, किसान समाचार के संस्थापक थे तो स्वामी विद्यानंद थे। यह समाचार पत्र बिहार बंधु प्रेस मुजफ्फरपुर से निकलता था। बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान बाबू तारापद बनर्जी पर किस नाम का इतिहास छापने का अभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो सी हो जाएगा विदेशिया। बाबू तारापद बनर्जी दरभंगा के थे। तो उसके बाद सैंतीस, बिहार में कौन सा जिला असहयोग आंदोलन का सबसे बड़ा केंद्र था? तो सी मुजफ्फरपुर हो जाएगा। अड़तीस, बिहार में कहाँ 1922 में झंडा संबंधित विवाद हुआ? तो बी हो जाएगा भागलपुर। उनचालीस, बिहार में सविनय अवज्ञा जाँच समिति कब आई थी? तो ए हो जाएगा पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ बाईस को पटना पहुँची थी। उसके बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बाईस में कहाँ हुआ था? तो सी हो जाएगा गया में हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता चितरंजन दास ने किया था। राजेंद्र प्रसाद स्वागत कारणी के सचिव थे। इकतालीस नंबर, गया के कांग्रेस अधिवेशन में सबसे प्रमुख प्रश्न क्या था? तो विधान परिषद में प्रवेश। बयालीस, स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था? तो ये हो जाएगा एक जनवरी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी को। तैंतालीस, बिहार के स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो फरवरी उन्नीस सौ तेईस। चौवालीस, बिहार में स्वराज पार्टी के प्रथम अध्यक्ष बने थे तो श्री नारायण प्रसाद बने थे, प्रोफेसर अब्दुल बारी सचिव बने थे तथा कृष्ण बल्लभ सहाय सहायक सचिव बने थे। पैंतालीस, श्री राजेंद्र प्रसाद कहाँ के नगर पालिका के चेयरमैन उन्नीस सौ तेईस में निर्वाचित हुए? तो बी पटना के निर्वाचित हुए थे। उन्नीस सौ छियालीस नंबर, उन्नीस सौ तेईस में हुए विधानमंडल के आम चुनाव में स्वराज पार्टी ने बिहार में विधानसभा कितने सीटों पर विजय प्राप्त की थी? तो ए हो जाएगा आठ। उन्नीस सौ तेईस के चुनाव में बिहार में स्वराज पार्टी ने विधान परिषद में कितनी सीटें प्राप्त की थी? तो दस हो जाएगा। सर्च लाइट अखबार निकालना प्रारंभ किया था तो बी सच्चिदानंद सिन्हा एवं हसन इमाम में उन्नीस सौ अठारह में पटना में प्रारंभ किया था। अब लास्ट है, देखते हैं। 1924 में बिहार में सांप्रदायिक दंगे जिसमें सबसे अधिक प्रभावित रहा तो भागलपुर रहा, ए हो जाएगा। बिहार में हसन इमाम के निर्देशन में प्रांतीय लीग की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? तो 1921 में। इक्यावन, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 अधिवेशन हुआ था? तो सी गया में हुआ था 1922 का अधिवेशन जो हुआ था कांग्रेस का। बावन, 1921 में गांधी ने पटना में क्या उद्घाटन किया था? तो सी बिहार विद्यापीठ और बिहार नेशनल कॉलेज का, ए एवं बी दोनों होगा तो बावन का सी हो जाएगा। सदाकत आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो मजहरूल हक, बी आंसर हो जाएगा तिरपन का। चौवन, बिहार में किस आंदोलन के समय मुठिया प्रथा चालू की गई थी? तो अशोक सहयोग आंदोलन, सी हो जाएगा। कांग्रेस के लिए धन जुटाने हेतु इस प्रथा की शुरुआत की गई। इसके अनुसार प्रत्येक गृहस्थ प्रतिदिन एक मुट्ठी अनाज कांग्रेस को देता था। पचपन, बिहार के गवर्नर लॉर्ड सिन्हा ने गवर्नर पद से इस्तीफा किस आंदोलन के दौरान दिया था? तो बी हो जाएगा सहयोग आंदोलन के दौरान पचपन का। तो टोटल आपको आपको छिहत्तर क्वेश्चन हो गए, पचपन असहयोग और खिलाफत और सविनय अवज्ञा और इक्कीस क्वेश्चन है, छिहत्तर क्वेश्चन हो गए आपके। और अगला जो बताऊंगा वो रचनात्मक उन्नीस सौ चौबीस से अट्ठाईस के बीच जो हुआ, तो ये बिहार से संबंधित मैं सीरीज को कंप्लीट कर देना चाहता हूँ, खासकर स्वतंत्रता संग्राम से। समय बचा तो और भी चैप्टर कराऊंगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा इस सीरीज को कंटिन्यू देखें और करंट अफेयर्स भी मैं डालूंगा, तो इसको भी ध्यानपूर्वक, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेलेक्ट हों। और कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा नंबर भी लाएँ कि कन्फर्म रहे रिजल्ट में, कि मेंस की तैयारी कर सके आप लोग। तो इसी के साथ धन्यवाद।